नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गगन और स्वागत है आज की इस वीडियो में, जहां पे हम बात करेंगे इस गाड़ी की, Hyundai की IONIQ 5 कॉन्सेप्ट जैसी दिखने वाली ये कार भारत में लॉन्च हो गई है 45.95 लाख, यानी कि लगभग लगभग 46 लाख एक्स शोरूम में ये गाड़ी जो है आप खरीद सकते हैं और ये दुनिया की बेस्ट कार्स में से एक मानी जाती है। वेल, uh, मैंने इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो बनाया, हर एक पुर्जे के बारे में जिक्र जो है मैंने यहाँ पे किया है। वो वीडियो आप आई बटन में देख सकते हैं, बट वो वीडियो मैंने यूनाइटेड किंगडम में शूट किया था। गाड़ी वही है, लेकिन क्योंकि इंडिया में लाई गई है तो कुछ कुछ चीज़ें फीचर्स आगे पीछे कर दिए गए हैं। तो वो फीचर्स कौन से हैं जो आगे पीछे कर दिए हैं, जो ऐड किए हैं या माइनस किए हैं, पहले तो उनकी बात कर लेते हैं और हमारी सड़कों पर चलाने में कैसे लगती है और कितनी प्रैक्टिकल है उसकी बात करते हैं। प्लस जब मैंने यूके में चलाई थी तब मुझे प्राइस जो है वो नहीं पता थी कि इंडिया में क्या लॉन्च करेंगे। जो प्राइस अभी रखी है वो भी सरप्राइजिंग है, कैसे अच्छी तरीके से या बुरी तरीके से उसकी भी बात करते हैं। चलिए तो भैया चाबी से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चाबी में ये दो फीचर जो है वो आपको कम लगेंगे, गाड़ी आगे और पीछे करने का। जी हाँ, रिमोट पार्किंग का जो फीचर है, जिसे चाबी से ही आप जो है बटन दबा के आगे पीछे कर सकते हो, तो जैसा मैंने आपको यूके वाली वीडियो में दिखाया, वो चीज़, वो फीचर जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी में नहीं मिलता है, इंडिया में नहीं आता है वो फीचर। उसके बाद में ये गाड़ी जो है अंडरनीथ, मतलब बैटरी पैक वगैरह के मामले में जो है थोड़ी सी अलग है, वहाँ अपडेट हो गई। मैंने यूके में चलाई, वो यही बैटरी पैक है, एग्जैक्ट सेम और यही स्पेक्स है। बट अब जो है गाड़ी का एक अपडेट आ गया है 77.3 किलोवाट आवर वाला बैटरी पैक, जो कि की आई वी सिक्स में आता है इंडिया में। इसमें वो नहीं आता है, इसमें थोड़ा छोटा बैटरी पैक आता है। उससे होता क्या है कि 10 बी एच पी की पावर कम है और लगभग लगभग जो है 20 से 22 किलोमीटर की रेंज आपको जो है कम मिलेगी, जो कि एक्चुअली नेग्लिजिबल फ़र्क है। अगर वो वजह ये है कि Hyundai को इंडिया में असेंबल करनी थी और प्राइस कम रखनी थी, अगर वो रीज़न है तो वो चलो वो चीज़ें जाने दी जा सकती है, कोई भी खास फ़र्क नहीं पड़ता उसका छोटा सा जो है बैटरी पैक का हल्का सा जो अपडेट है उसके बारे में। उसके बाद में जो है ये गाड़ी बाहर जो है एक और बहुत अच्छी चीज़ के साथ में आती है, जिस गाड़ी के साथ प्रॉब्लम थी वो ये कि यहाँ पे एक वाइपर जो है वॉशर नहीं आता है, और ये दरअसल बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉब्लम थी इस गाड़ी में बारिश वारिश के टाइम पे। तो Hyundai ने क्या किया कि वहाँ यहाँ पे जो है कैमरा इंस्टॉल कर दिया, जो कि अंदर जो अपना इलेक्ट्रोक्रोमिक मिरर है उसकी जगह यहाँ पे स्क्रीन लग जाती है, और जो कि आपने G L R L R के कई कार्स में देखा होगा, तो वो वहाँ पे जो है काफ़ी परफेक्टली काम कर रहा था। और एक और ट्रिम आता है जिसमें बाहर ये मिरर्स नहीं आते हैं, वो मिरर्स की जगह जो है कैमरा लगा आता है और अंदर डिस्प्ले वो होता है। वो फीचर तो इंडिया में ना आया तो भी चलेगा, क्योंकि वो अपनी रोड्स जो उतनी फ्रेंडली नहीं उसके लिए। बट इस गाड़ी में कई ऐसे फीचर्स हैं जो कि बाहर स्टैंडर्ड नहीं आते हैं, लेकिन इसमें दिए गए हैं। उसकी बात करने के लिए मुझे थोड़ा अंदर जाना पड़ेगा क्योंकि वो बाहर से दिखते नहीं है। सबसे पहले जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी में आपके पास में मेमोरी सीट्स वगैरह दी गई है। ये देखो मेमोरी सीट यहाँ पे दी गई है, जो कि स्टैंडर्ड नहीं आता है बाहर, टॉप एंड में आता है as an option but standard नहीं आता है। फिर ये विजन रूफ दी गई है जो कि बाहर स्टैंडर्ड नहीं आती है, और इंडिया में दी गई। इंडिया में भाई सनरूफ वनरूफ बहुत ज़रूरी है तो दे दी गई है। उसके बाद में मैं गाड़ी को कर लेता हूँ चालू और आपको दिखाता हूँ ये जो फीचर आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये जो है बाहर वाली गाड़ी में नहीं था, यहाँ पे जो है देखने को मिल रहा है। क्या है? वेल, रियर सीट जो है इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्ट कर सकते हो। ये आप देख रहे हो रियर वाली सीट जो एडजस्ट होकर आगे पीछे आ रही है। और अरे ब्लोअर चल गया। और ये जो दूसरी सीट है ये बेसिकली राइट साइड वाली सीट है, उसको एडजस्ट करने के लिए। ये जो बटन आप देख पा रहे हैं, जो जीरो ग्रेविटी सीट आती है, इसको दबा के अगर आप ऐसे रखेंगे तो गाड़ी जो है, एक सेकेंड, आप देखो अपने आप जो है ये पर्टिकुलर सीट एकदम जीरो ग्रेविटी वाली हो जाएगी। बेसिकली पूरा रेक्लाइन जो है उस तरीके से हो जाएगी, आगे निकल जाएगी। ये सारी चीज़ें जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी से, इस पर्टिकुलर सीट से हो जाता है। हाँ, मेरा बैग है पीछे, वो हटाता हूँ वरना स्क्वीज़ हो जाएगा वो बैग, ऑलमोस्ट स्क्वीज़ फिर भी हो रहा है वो। अब क्या हो रहा है ये देख रहे हो आप, नीचे से जो है ये कार सपोर्ट भी बाहर आ गया और ये ज़ीरो ग्रेविटी Hyundai इसको कहता है कि यह ग्रुप जो है इसको ज़ीरो ग्रेविटी कहता है, तो वो यहाँ पे सीट हो गई है। सिंपली इस बटन को दबाने से जो है वापस कंट्रोल हो जाती है। हालांकि इस पर्टिकुलर सिस्टम में एक फेलियर यहाँ पे ये है कि टेक्निकली आमतौर पे लोग ये समझते हैं कि पीछे वाले बंदे को आगे वाली सीट कंट्रोल करनी है तो उसके लिए बटन दिया गया है, बट वो चीज़ यहाँ से आप नहीं कर सकते हो, तो वो थोड़ा सा फ्लॉ जो है यहाँ पर इसके बारे में है। बट एनीवे ये वो फीचर्स हैं जो दिए गए हैं। उसके बाद में गाड़ी जो है वो ऑलमोस्ट सेम है, कोई भी ऐसा फीचर जो है उसकी कटौती नहीं की गई है। यहाँ पे एक मिसिंग चीज़ है जो कि अभी भी ऐड नहीं की गई है, वो वायरलेस कार प्ले और एंड्रॉयड ऑटो वाली चीज़ है जो अभी भी इसमें नहीं आती है। बट बाकी वही फीचर्स है जो कि ग्लोबली आते हैं सब के सब जो है ग्लोबली तो ये भी नहीं आता है, वायरलेस भी नहीं आता है। बाकी कोई भी मटेरियल या किसी भी तरीके का गाड़ी में कोई सेफ्टी फीचर हो गया हो या कुछ भी जो है चीज़ें ऐसा नहीं है जो कम दी गई हो। हाँ, एक और है पार्किंग, क्या पार्किंग असिस्ट या ऐसा, सॉरी पार्किंग क्रॉस असिस्ट या ऐसा कुछ एक फीचर आता है, कॉलिजन असिस्ट, हाँ वो नहीं आता है, वो प्रॉब्ली रिमोट पार्किंग नहीं आती उसकी वजह से नहीं आती है। बाकी एडास के सारे फीचर्स आते हैं जितने भी आप इमेजिन करते हो, वो सारे फीचर्स एडास लेवल टू वाले जो है इस पर्टिकुलर गाड़ी में दिए गए हैं। ये मोटा मोटी फ़र्क हो गया है गाड़ी के in terms of features features. अब इसको चला के देखता हूँ इंडिया की सड़कों पे कैसा क्या डिफरेंस जो है वो मेरे को फील हो रहा है। हाँ जी, तो ड्राइव करते हैं। एक चीज़ जो है मैं बताना भूल गया आपको, एक तो कैमरा की क्लैरिटी गजब, मतलब इस गाड़ी में कैमरा का क्लैरिटी का कोई मुकाबला ही नहीं है बाय गॉड, इतनी ज़बरदस्त क्वालिटी जो है वो दी हुई है यहाँ पे। बट एनीवे यहाँ पे वाइट कलर दिया हुआ पता नहीं क्यों, थोड़ा सा मैं फ़ैन को जो है माइल्ड कर देता हूँ और उसके बाद में हम चलते हैं। ये जो देख रहे हो ये नॉब अभी भी वैसा ही है जैसा मैंने आपको पहले बताया था। इस गाड़ी के साथ में एक समस्या तो है, वो ये कि आ, ये कुछ ऐसे एक तो फीचर जो मैंने बताया नहीं, कुछ ऐसे ऐसे फीचर्स के साथ में आती है जो इंडिया में नहीं लाते तो भी चल जाता। जैसे कि रियर सीट पे जो है हीटेड उसका ऑप्शन आता है अपने पास में, हीटेड सीट्स का, अब दो लेवल तक वो भी, और वेंटिलेशन का नहीं ऑप्शन आता है। तो हीटेड सीट तो किसको चाहिए। खैर अच्छी बात यह है कि आगे वाली सीट पे वेंटिलेशन का ऑप्शन आता है, तो वो एक बढ़िया चीज़ है जो कि मतलब इंडिया में बहुत काम आएगी। 163 mm का लेडन ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे इस गाड़ी का है as per A R A I tested, जो कि Hyundai के लाइनअप में सबसे ज़्यादा है, Hyundai का कहना है। और ये वो यहाँ पे मैं टेस्ट कर पा रहा हूँ, करंटली ख़राब रोड पे लेके जा रहा हूँ, थोड़ा तेज़ भी जाऊँगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी। हालांकि जिन टायर्स के साथ में ये आती है, मिशलिन के इलेक्ट्रिक व्हीकल स्पेसिफिक टायर जो है यहाँ पे दिए गए हैं, वो झेल पाएंगे नहीं झेल पाएंगे पता नहीं, मतलब मतलब इतना तो झेल पाएंगे जितने से मैं अभी ले जा रहा हूँ। एसयूवी नहीं है ये, मतलब कहने को एसयूवी है, बट आपके पास में ऐसे ऐसा नहीं है कि आप गड्ढे वड्ढों में कुदाने लग जाओ, तो वो चीज़ मत करना। रियर व्हील ड्राइव जरूर है, रियर व्हील ड्राइव वाला फन कर सकते हो आप, ट्रैक्शन कंट्रोल बंद करके ड्रिफ्टें विफ्टें मार सकते हो अगर आपको करनी हो तो। बट मैं उनमें से कोई भी चीज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं आपको सिंपली ये बताने वाला हूँ कि जो भारतीय सड़कें हैं उन पे कैसे चलने वाली है। वैसे तो ये भी भारतीय सड़कें हैं, बट मैं गलियों में ले जाता हूँ और वहाँ हम थोड़ी बात करते हैं। उससे पहले हाई स्पीड की बात करता हूँ। हाई स्पीड पे गाड़ी एकदम प्लांटेड चलती है, थोड़ा सा बॉडी रोल इधर उधर आपको फील हो जाएगा, लेकिन स्टीयरिंग में आर्टिफिशियल हैवी वेट है और वो हैवी वेट जो है काम का ये यूजुअली Hyundai की जो गाड़ियों में हमने क्रिटिसाइज़ किया है, यहाँ से तो रास्ता निकलेगा नहीं, Hyundai की गाड़ियों में हमने क्रिटिसाइज़ किया है कि स्टीयरिंग जो है उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आता, ये नहीं आता, वो नहीं आता, वो वाली चीज़ एज सच यहाँ ज़्यादा आप कह नहीं पाओगे। हालांकि अभी भी कोई स्टीयरिंग वैसा प्रिसाइज नहीं हो गया है, बट वो चीज़ जो है वो कंप्लेन करने वाली चीज़ जो है वो यहाँ पे नहीं है। स्टीयरिंग में इतना वजन उन्होंने डाल के रख दिया, आर्टिफिशियली लगेगा बट वजन है। अब चलते हैं गलियों में सीधा। तो हम आ गए हैं अपने एनवायरनमेंट में, छोटी छोटी गलियों में मनूवर करने में कैसा लग रहा है, गड्ढों पे कैसा लग रहा है। वेल, सबसे पहली चीज़ तो मैं रेंज की बात कर लेता हूँ। मैंने इस गाड़ी को नहीं चलाया है यहाँ इंडिया में इतना कि मैं रेंज की बात कर पाऊँ, लेकिन मैंने इस गाड़ी को इतना चलाया है कि भाई सच बता रहा हूँ मैं मैं डैम श्योर हूँ कि गाड़ी ईजिली 400 की रेंज जो है इंडिया में निकाल के दे देगी आपको। और 400 की नहीं निकाल पा रही तो उसका रीज़न पता है क्या है? उसका रीज़न होगा कि आप समर्स में ऐसे जो है ये सनशेड खोल के चला रहे हो तो गाड़ी गर्म हो जाती है, अपना सनशेड जो है बंद कर लो, कम्प्लीटली सन को ब्लॉक कर देता है और टेम्परेचर जो है वो थोड़ा सा बेटर मेंटेन करने में हेल्प करता है। ऑल्सो वो पीछे वाले जो विंडो है उन पर भी शेड्स दिया हुआ है, तो वो भी आप शेड्स ऊपर कर सकते हैं, जो कि हमेशा हेल्पफुल होता है ऐसे धूप वाले एनवायरनमेंट में। आज एक्चुअली धूप काफ़ी है। एक तो मैं आया भी नॉर्वे से हूँ तो माइनस थर्टी से सीधा जंप करके ट्वेंटी नाइन या what ever degree, अभी क्या थर्टी डिग्री हो रखी है, तो मेरे लिए तो सिक्सटी डिग्री का शिफ्ट हो गया है ये, तो मुझे शायद हो सकता है उस वजह से भी ज़्यादा लग रही हो। बट एनीवे, इसके साथ में ही चीज़ एक ये है कि इस गाड़ी में आपको जो है ज़ीरो ग्रेविटी सीट मिलती है, जो मैंने अगर आपको नहीं बताई हो तो ऐसे सो सकता है। इनफैक्ट चलाते टाइम पे ये वाली ड्राइवर सीट भी ऐसी करने का ऑप्शन है, जो कि बहुत डेंजरस है। मतलब इंडिया में लोग कर लेंगे ऐसे सो जाएंगे और एडास लगा के बोलते रहेंगे हमारी गाड़ी अपने आप चल रही है। प्लीज़ ऐसी रील्स वगैरह मत बनाना, अगर आप देखते हो ऐसी रील तो रिपोर्ट कर देना तुरंत उसको, ना सिर्फ इंस्टाग्राम पे बल्कि पुलिस को भी रिपोर्ट कर देना कि ये लोग ऐसे करते हैं। एनीवे, उसके बाद में जो है बात ये है कि आ, चलने वाले में कैसी है गाड़ी। देखो यूके में जब मैंने चलाया था तो मैंने इसके बारे में बोला था, इसकी राइड क्वालिटी कुछ ऐसी है, मतलब बहुत ज़्यादा सस्पेंशन इसके जो है सॉफ्ट रखे गए हैं, लहराती है थोड़ा कुछ कुछ पॉइंट पे, वो चीज़ आज भी बरकरार है। बट वो इंडिया में आते ही जो है एक तरीके से एक एडवांटेज में तब्दील हो जाती है। जब ये ख़राब सड़कों से जाती है या ख़राब पैचेस से जाती है गाड़ी, तो वहाँ पे आपको फील होता है कि अरे वाह ये तो काफ़ी कंफर्टेबली निकल गई है। ओ देखो वार्निंग दे रहा है कि सामने गाड़ी आ रही है, इसको नहीं पता यहाँ पे ऐसे ही चलता है भाई, गाड़ियाँ ऐसी आती रहती है। एनीवे, तो इसको यहाँ पे जो है वो चीज़ एडवांटेज में तब्दील हो जाती है, एकदम गाड़ी स्मूथली निकलती है कई गड्ढों से। हालांकि मेरी अभी भी ये रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि बहुत बड़े गड्ढों पे तेज़ ना निकालें अगर आप IONIQ 5 रख रहे हैं तो। हालांकि बड़े टायर्स दिए गए हैं ऑलमोस्ट ट्वेंटी इंचेस के, और मोस्टली छोटे मोटे गड्ढों को समझते ही नहीं है, वो ईजिली निकल जाते हैं। But still to be on safe side तो गाड़ी की लॉन्गिटिविटी के लिए जो है आपके पास में दो आ गई है। हेलो <laughs> तो हाँ, कोई और जो है वो भी चला रहे हैं यहाँ पे, यानी पाँच छः है टोटल बेसिकली, उसमें से एक मैं चला रहा हूँ।
तो वो चीज़ें हैं। सस्पेंशन अच्छे हैं, गाड़ी गाड़ी और और मनूवर करने में भी ईजी है। अगर मनूवर करने में दिक्कत आ रही है सिंपली एक बटन दबाओ आप, ये आपके सारे कैमराज जो हैं वो आप एक्सेस कर सकते हो यहाँ से। कैमराज की क्लैरिटी नेक्स्ट लेवल है। बटन से याद आया, Hyundai को यहाँ पे होम बटन जैसी कोई तो चीज़ दे देनी चाहिए थी। अब मुझे जैसे सीट वेंटिलेशन अपना कंट्रोल करना हो तो मेरे को जो है ऑल the way, अभी मैं एंड्रॉइड ऑटो चला रहा हूँ, Android auto by the way पूरी स्क्रीन पे भी चला सकते हो, स्प्लिट स्क्रीन पे भी चला सकते हो, जैसे आपको चलाना है वैसे आप चला सकते हो। नेविगेशन और ये सब साइमल्टेनियसली चल सकते हैं। जैसे इधर गाने चल रहे हैं और मैंने कर दिया कि ये भी चलना चाहिए, ये वाले पार्ट पे ये चलना चाहिए, तो वो भी आप जो है कर सकते हो एंड्रॉइड ऑटो चलाने के मामले में। या फिर आप चाहो कि आधी स्क्रीन में चले तो ये भी हो जाएगा। आ, उसके बाद मैं क्या बता रहा था, हाँ अब एंड्रॉइड ऑटो चल रहा है, मेरे को होम स्क्रीन पे जाना है, मेरे पास बटन नहीं है भाई होम स्क्रीन पे जाने का। मैं ये दबाऊंगा सिर्फ मेरा गाना जो है वो बंद होगा, ये दबा के रखूँगा काफ़ी देर तक तो जो है ये पूरी स्क्रीन ही बंद हो जाएगी। तो मेरे पास होम बटन तो होना चाहिए ना कुछ, जैसे ये देखो होम बटन यहाँ पे आ गया। I think चलो एक बार ट्राई करते हैं, बाद में पता चला कि मैंने गलत कर दिया। दो बार दबाने से क्या होता है ये नहीं पता मुझे। हाँ, दो बार दबाने से भी होम बटन पे नहीं आता है, तो ये एक होम बटन होना चाहिए। अभी इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा कि मेरे को जो है या तो एक स्टार बटन को होम बटन पे अगर सेट कर पाओ तो ये करना पड़ेगा, या फिर यहाँ जाओ Hyundai पे जाओ, और इतने बीच में मैं भूल गया कि मेरे को जाना किधर है, <laughs> रुको पहले नेविगेशन देख लेता हूँ, इधर नहीं जाना था मुझे, गलत हो गया। तो ये छोटी मोटी गलतियाँ आप कई बार कर दोगे कि भैया आपको जो है नहीं पता था जाना किधर है, आप गलत चले गए, समथिंग समथिंग लाइक that. आपको सिंपली एक होम बटन से फटाफट फंक्शन सेट करने के लिए क्यों नहीं दिया जा सकता। जैसे Hyundai पे गया मैं, मुझे करना क्या था, मुझे सीट वेंटिलेशन सेट करनी थी, मज़ा आता ही एंड्रॉइड ऑटो स्प्लिट डिस्प्ले करने लग जाता था। <laughs> बट ऐसा तो डिमांड आप कुछ भी करते रहो मुँह से जो मन में आया वो। उसके बाद में जो है गाड़ी की रेंज मैंने आपसे बात करी ली कि 400 किलोमीटर के लगभग की रेंज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ए आर ई आई की रेंज चेक करने का तरीका बहुत ही घटिया है, तो वहाँ पे इसीलिए छः सौ छः सौ समथिंग कंपनियाँ क्लेम कर लेती है, क्योंकि 600 की आ जाती है, वो ए आर आई दे देता है लिख के, तो ये भी मान लेते हैं। तो वो वाला वो तरीका जो है वो सही नहीं है रेंज क्लेम करने का। उसके बाद में जो है हमारे पास में क्या बात है, ब्रेकिंग वेकिंग गाड़ी की सही है, कोई दिक्कत उसमें नहीं है। आई पेडल दिया जाता है जो कि मैं अभी तो इस्तेमाल नहीं कर रहा, बट कर देता हूँ आपको कहने के लिए एक्टिवेट। ये आई पेडल एक्टिवेट हो गया। आई पेडल में क्या होता है, सिंपल सी बात है कि आपकी गाड़ी रुकी हुई है, मैंने ब्रेक, मैं इस ब्रेक पे पाँव, ये वाला पाँव यूज़ नहीं करूँगा, और आप ये वाला पार्ट जो है हमेशा आप पाँव एक्सीलेटर पर रखूँगा। करना क्या है, जैसे ब्रेकर आया, सिंपली लिफ्ट ऑफ, गाड़ी ऑलमोस्ट रुक जाएगी। आप अपना चलो, ठीक है, क्रॉल नहीं करेगी, आई पेडल एक्टिवेट है तो क्रॉल नहीं करेगी, मतलब रीजन लेवल थ्री पे तब तो क्रॉल करेगी, बढ़िया रीजनरेशन भी देगी, बट यहाँ पे गाड़ी ऑलमोस्ट रुक जाएगी अगर आपने जो है पेडल पे पाँव हटाया तो। अभी देखो रुक गई ऑलमोस्ट। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ट्रैफिक में जब आप यूज़ करते हो कि हाँ भैया कोई गाड़ी पास है, सिंपली आप पेडल छोड़ दो, धीरे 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 गाड़ी जाके जो है वहाँ रुक जाएगी, और उसके बाद जब आप दबाओगे तभी गाड़ी जो आगे चलने लगेगी। ओ सॉरी, अंकल अनॉय हो गए, बोले ये बंदा बार बार रुक क्यों रहा है। तो ये फीचर जो है आई पेडल वाला बहुत बढ़िया काम करता है, रीजनरेशन बहुत अच्छा काम करता है। इनफैक्ट अगर आपकी गाड़ी को रीजनरेशन करके एनर्जी जो इसकी ज़रूरत नहीं भी है, मतलब जैसे ऑलमोस्ट 94 परसेंट, ninety percent, ninety eight percent charge थी जब मैं होटल से निकला था, आई पेडल तब भी काम कर रहा था, जो कि एक्चुअली बहुत अच्छी चीज़ है कि रीजन अभी मतलब अभी गाड़ी बैटरी में रिस्टोर करने इतनी पावर नहीं चाहिए ही नहीं, तो भी जो है गाड़ी का आई जो सिंगल पेडल ड्राइव जो है वो काम कर रहा था। अब ये सिंगल पेडल ड्राइव जो है टाटा ने भी देने की कोशिश की थी, बट उनका सिंगल पेडल ड्राइव बहुत अलग है, उसमें गाड़ी क्रॉल ही करती रहती, रुकती नहीं है। बट ये जो एक्चुअल आई पेडल है जो ये वॉल्वो वगैरह में भी हमने देखा है, वो ऐसे ही काम करता है कि आपने ये एक्सेलरेट किया, मैंने छोड़ दिया, धीरे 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 गाड़ी जो है वो रुक जाएगी। डोंट वरी, मेरे पीछे जो गाड़ी आ रही है वो आ, मेरी बैकअप कार है, तो उनको प्रॉब्लम नहीं होगी ना वो हॉर्न बजाएंगे कि भैया रुक क्यों रहे हो बार बार। एनीवे, तो ये चीज़ें हैं, गाड़ी काफ़ी सॉर्टेड है। फीचर्स या सोफिस्टिकेशन, जो फीचर्स जिस तरीके से दिए गए उस तरीके से काम कर दें, कोई भी ग्लिच जो है वो नहीं है इस गाड़ी में, जो कि सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ कोई भी ग्लिच जो है IONIQ 5 में ऑब्जर्व करने को नहीं मिला है। ये क्वालिटी एश्योरेंस, हर एक चीज़, सेफ्टी, गाड़ी ऑब्वियसली फाइव स्टार रेटेड कार है, ये सब चीज़ें जो है आ, किसी का तो फ़ोन आ गया, हो सकता है मेरे को वापस बुला रहे हो, बोले बहुत चला ली गाड़ी आप, प्लीज़ कम बैक। तो कंक्लूजन क्या है? वेल, देखो कंक्लूजन ये है कि जो प्राइस पॉइंट जो दी है 45 46 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम की, उस पर गाड़ी तो बहुत ही बेहतरीन है, कोई डाउट नहीं है उसमें। प्राइस से भी मैं सेटिस्फाइड हूँ और ओवरऑल फीचर्स वगैरह, जो गाड़ी की ओवरऑल बनावट है, जो गाड़ी की बिल्ड है, जो गाड़ी की फीचर्स है, सबसे सेटिस्फाइड हूँ। प्रॉब्लम यह है कि कितने लोग होंगे जो इस पर्टिकुलर गाड़ी को खरीदने में इंटरेस्टेड होंगे, मतलब फोर्टी सिक्स लाख रुपीज़ दे के आप ईवी खरीदने में कितने लोग इंटरेस्टेड होंगे। जेड एस ई वी है हमारे पास में, आ, हमारे पास में B Y D Atto three है हमारे पास में, और वो भी थोड़े कम प्राइस की है इससे, बट है वो, और उनमें ज़्यादा लोग इंटरेस्टेड है नहीं। ये उनसे मच सुपीरियर है, लेकिन लोग हैं या ख़रीदने वाले नहीं है मुझे नहीं पता। क्या वो लोग जो लग्जरी पे जाते हैं पचपन पचास साठ लाख देके, क्या वो इसको लेने में इंटरेस्टेड होंगे? ये बात फैक्ट है कि जब इलेक्ट्रिक कार्स फुल फ्लेजेडली आएगी तो Hyundai और BMW जैसे बड़े ग्रुप्स में ज़्यादा फ़र्क बचेगा नहीं, मतलब कि USPs कम होती जाएगी लग्जरी कार उसके बीच में, बट ब्रांड वैल्यू फिर भी है, ये आप भूल नहीं सकते हो। तो क्या लोग वो ब्रांड वैल्यू के चक्कर में फंसे रहेंगे या एक्सपेरिमेंट करेंगे, ये नहीं पता है। फिलहाल आपके क्या थॉट्स हैं वो आप बता दो मुझे। गाड़ी लेने में वर्थ इट है, बट आप लोगे कि नहीं लोगे मुझे पता नहीं। अगले वीडियो के दोस्तों हेलमेट पहनिए, सीट बेल्ट पहनिए, सुरक्षित चलिए। धन्यवाद।